Hello friends, welcome to my channel Mayus Dining. आज मैं बनाने जा रही हूँ क्रिस्पी Layered samosa. वीडियो आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, क्योंकि मैंने वीडियो में जो स्मॉल स्मॉल टिप्स दिए हैं ना, अगर आप वो फॉलो करके बनाते हो तो आपकी रेसिपी इसी तरह से परफेक्ट बनेगी। एंड अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर मुझे सपोर्ट करना। एंड यहाँ पे आप समोसे का आवाज़ भी सुन सकते हो कि ये कितना क्रिस्प बना है। आप देख सकते हो बहुत ही ये सुंदर बना है। सो चलो बनाते हैं। पहले तो यहाँ पे मैंने लिया है वन बाउल मैदा एंड थोड़ा सा नमक ऐड करना है आपको एंड शुगर लेना है हाफ टेबल स्पून। इसको अच्छे से आपको मिलाना है। उसके बाद यहाँ पे मैं लेने जा रही हूँ टू टेबल स्पून कुकिंग ऑयल। मैं यहाँ पे सनफ्लावर ऑयल यूज़ कर रही हूँ, आप जो भी यूज़ करते हो घर में आप वो ऐड कर सकते हैं। इसको भी आपको अच्छे से मिलाना है। यहाँ पे हम टोटल दो टाइप के डो बनाने जा रहे हैं। इस तरह से गाइस ये मुट्ठी में आ जाता है ना, तो कि मान लो कि ये परफेक्ट है। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ आधा बाउल पानी, जो कि आपको थोड़ा थोड़ा ऐड करके ना अच्छे से इसको मसल लेना है। आपको मेन थिंग यहाँ पे याद रखना है कि जो डो है ना ज़्यादा टाइट नहीं बनाना है, ना ही ज़्यादा सॉफ्ट बनाना है, आपको एकदम मीडियम सा रखना है। आप देख सकते हो टेक्सचर देखना गाइस यहाँ पे, बस इसी तरह से आपका डो का टेक्सचर जो है होना चाहिए। देख सकते हो पानी भी यहाँ पे बचा है, पूरा पानी का भी यूज़ नहीं हुआ है। उसके बाद आपको ये थर्टी मिनट्स के लिए रेस्ट के लिए रख देना है। उसके बाद हम बनाएंगे सेकेंड डो। फिर से हम यहाँ पे लेने जा रहे हैं मैदा, हाफ बाउल में यहाँ पे ले रही हूँ। उसके बाद स्वादानुसार नमक थोड़ा सा ही डाल सकते हो। एंड यहाँ पे मैं लेने जा रही हूँ बटर, जो कि है रूम टेम्परेचर पे। अगर आपका बटर सॉल्टेड है तो आपको इसमें नमक डालने की ज़रूरत नहीं है। इसको भी आपको अच्छे से मिलाना है। आपको यहाँ पे याद रखना है कि बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। आप देख सकते हो टेक्सचर बहुत ही अलग दिख रहा है। कुकीज़ बनाते समय जो डो का फॉर्म होता है ना, बस इसी तरह से ये भी बन के रेडी होता है। एंड इसको भी आपको थर्टी मिनट्स के लिए रख देना है। आप देख सकते हो आफ्टर थर्टी मिनट्स के बाद टोटल ये चेंज हो जाता है टेक्सचर जो है। जब आप बनाओगे ना तो पता चल जाएगा, एकदम सॉफ्ट बन जाता है ये। एंड जो कुकिंग कुकिंग नहीं, ऑयल वाला जो हमने डो बनाया है ना, उसको आपको अच्छे से मसलना है। अब आपको क्या करना है ना कि जो हमने दोनों भी डो बनाया ना, उनको सेम प्रपोर्शन में कट करना है। हमें एक दूसरे के साथ अच्छे से उसको मिलाना है। एंड ये भी एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, आपको अभी मेन यहाँ से स्टार्ट होने वाला है। हर एक टिप आपको यहाँ पे फॉलो करना है।
ये रेसिपी सच में गाइस बहुत ही सुंदर, यमी एंड क्रिस्पी तो इतनी होती है, आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई करिएगा। आप देख सकते हो इस तरह से आपको बेलना है थोड़ा सा ही एंड जो बटर वाला डो है ना हम इसमें ऐड करेंगे अभी कुकिंग वाले डो में। ये याद रखना है कि जो बटर वाला डो है बिल्कुल भी बाहर ना निकले। जो भी पूरन पोली बनाता है या आलू का पराठा जो स्टफिंग जानता है उनको ये बहुत ही ईजी लगने वाला है प्रोसेस। अब यहाँ पे फिर एक इंपॉर्टेंट टिप ये है कि आपको ज़्यादा प्रेशर देके नहीं बेलना है, एकदम हल्के हाथों से ही बेलना है। एंड ये टिप बिल्कुल भी आपको फॉलो करना है, लंबाई में इस तरह से आपको बेलना है, फिर जाके आपको रोल करना है। क्योंकि हम ये ना कढ़ाई में डीप फ्राई करके करने जा रहे हैं तो ये टिप्स बहुत मैंडेटरी है। अगर आप oven में माइक्रोवेव में करते हो ना तो हो जाएगा, बट अगर आप कढ़ाई में करना चाहते हो ना तो आपको सारे टिप्स फॉलो करने पड़ेंगे। यहाँ पे मैं फिर से बेलने जा रही हूँ। सो बस फिर से दोबारा से आपको बस दो बार इस तरह से कर लेना है। अब इसके बाद मैं ना वन इंच के गैप में इसको कट करने जा रही हूँ, क्योंकि ऑलरेडी बहुत ही थिक रोल है। एंड आप देख सकते हो मैं कटिंग भी कैसे कर रही हूँ, एकदम स्लोली कर रही हूँ। आपको एकदम फास्ट में प्रेशर दे के नहीं करना है, नहीं तो जो लेयर्स है ना सारे दब जाएंगे और अच्छे से नहीं बनेंगे। एंड इस तरह से कट होने के बाद ना आपको एयर टाइट कंटेनर में रखना है और एक एक यूज़ करके आपको बेलना है, नहीं तो आप एक आधा कपड़ा भी ढक सकते हो। अगर आप ओपन छोड़ोगे ना तो जो आटा डो है ना अच्छे से आपका मतलब नहीं बना पाओगे आप। नेक्स्ट जो है स्टफिंग ऑलरेडी मैंने बना के रखा है, इसका इसका जो लिंक जो है ना मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। मार्केट जैसा अगर आप जानना चाहते हो कि स्टफिंग कैसे बनता है एज इट इज़, तो आप वहाँ से ज़रूर चेकआउट करना। इस वीडियो में मैं नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि वीडियो जो है बहुत ही लंबी होने वाली है, इसीलिए। अभी जो देख सकते हो मैंने एक जो रोल कटआउट किया है वो ले लिया है। यहाँ पे भी आपको एकदम हल्के हाथों से करना है, नहीं तो यहीं पे आपको लेयर्स जो है ना निकलने लगेंगे एंड अच्छे से आप स्टफिंग भी नहीं कर पाओगे। एंड स्टफिंग करते समय भी एकदम नीचे के साइड में आपको सब्जी जो है ऐड करनी है ताकि आप आराम से इसको प्रेस कर पाओगे। यहाँ पे भी आपको याद रखना है कि फ्राई करते समय बिल्कुल भी जो स्टफिंग है बाहर ना आ जाए। चाहो तो आप दूध या पानी थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं। आप देख सकते हो यहीं पे कितने सुंदर इसके लेयर्स दिख रहे हैं। बस इसी तरह से अगर आपके बनते तो परफेक्ट है, समझ लो। अभी नेक्स्ट जो है ऑयल। ऑयल यहाँ पे मैंने ऑलरेडी हाई फ्लेम पे गरम किया था एंड अब यहाँ पे मैंने इसको मीडियम फ्लेम पे रखा है। उसके बाद ये जो सारे समोसे आप ऐड करोगे ना तो आपको ऐसे ऐड करके नहीं छोड़ना है, आपको ना हर आधे मिनट में ना इसको फ्लिप करते रहना है। और मेन थिंग आपको ऑयल जो है एकदम हाई फ्लेम पे भी नहीं रखना है और एकदम लो फ्लेम पे नहीं रखना है, क्योंकि इससे भी आपके समोसे बिल्कुल भी नहीं बनने वाले लेयर्ड।
देख सकते हो कितने सुंदर लेयर आ गया गाइस। अगर आप ये रेसिपी ट्राई करते हो ना एंड परफेक्ट बनते हैं ना, तो ट्रस्ट मी आप खुद के ऊपर ना प्राउड फील करोगे। एंड अगर बनाते हो तो ज़रूर मुझे कमेंट करना, परफेक्ट हो ना हो बिल्कुल भी आपको मुझे फीडबैक बताना है। इवन तो मेरे रेसिपी के बारे में भी आपको फीडबैक देना है गाइस। सो फ्रेंड्स, फाइनली हमारे यहाँ पे जो ये रेसिपी है रेडी है। आप सॉस के साथ खा सकते हो, ग्रीन चटनी, हरी चटनी जो भी पसंद है। एंड ज़रूर लाइक शेयर कमेंट करिएगा। So thank you for watching.